So hello everyone, this video is for my all lovely lovely C S E T students जिनका एग्जाम्स मई बाईस टर्म में है। सो गाइस प्लीज टेंशन मत लो, M E P L Utsav session आपके लिए चालू होने वाला है फर्स्ट ऑफ अप्रैल से, जिसमें हम लोग एक एक सब्जेक्ट का फुल फ्लेजेडली रिवीजन करने वाले हैं। सो यस गाइस, आपका एग्जाम से एकदम नजदीक आ चुका है, मई फर्स्ट वीक में ही आपका एग्जाम है। तो मैं मैंने आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन रूटीन बनाया है। फर्स्ट ऑफ अप्रैल से लेकर सेवेंथ ऑफ मे के पहले तक, यानी I think third fourth May तक हम लोग का ये स्केड्यूल चलेगा, जहां पर मैंने पूरा एग्जॉस्टिव रूटीन बनाया है कि आपको एम ई पी एल में कैसे रिवीजन सेशंस करने हैं, उसके अलावा आपको अपना सेल्फ स्टडी भी कैसे करना है। आइए एक बार फटाफट हम लोग रूटीन को देख लेते हैं। ये रूटीन फॉलो कर लोगे तो C S E T का एग्जाम्स आराम से पास कर जाओगे। तो yes guys, first of April से हमारा YouTube mohit agarwal channel में लाइव स्ट्रीमिंग होगा। ये सारे लेक्चर्स आप आराम से मजा लेकर देख सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। क्लासेस किया या नहीं किया कोई मैटर नहीं करता। आप ये सबके लिए ऑल ओवर इंडिया जितने भी बच्चे C S E T appear कर रहे हैं, अगर आप ये खाली रिवीजन सेशंस हमारा कर लोगे तो आप एग्जाम्स में आराम से पास हो जाओगे। और जिन्होंने हमारे संग क्लासेस किया डिटेल्ड में, उनका तो डिस्टिंक्शन आना ही है एग्जाम्स में। तो आइए एक बार देख लें। फर्स्ट ऑफ अप्रैल से आपका लॉ चालू होगा, second of April law, third of April को इकोनॉमिक्स मैं रिवाइज करवाने वाली हूँ, demand supply chapter fully. Fourth of April को इकोनॉमिक्स का मेंटी क्विज होगा। इसके बाद पांच तारीख को लॉजिकल रीजनिंग का रिवीजन होगा, जो कि हमारे डम्बलडोर यानी M B A M S C Sanjeev Pandey sir करवाएंगे। सिक्स ऑफ अप्रैल यानी वेडनेसडे को बिजनेस कम्युनिकेशन का रिवीजन मैं आपका लेने वाली हूँ, फुल फ्लेजेडली बिजनेस कम्युनिकेशन पूरा कंप्लीट करवा दूंगी। टाइम कृपया करके ध्यान दे, टाइमिंग जो जो दिया हुआ है। Then Thursday two P M also business communication Menti quiz will be done. फिर मैं बात करती हूँ आठ तारीख को सुबह ग्यारह बजे लॉजिकल रीजनिंग होगा, सैटरडे को ग्यारह बजे भी लॉजिकल रीजनिंग होगा। फिर संडे को सात बजे पूरा का पूरा बिजनेस एनवायरनमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप रिवाइज करवाने का जिम्मेदारी मेरा आपका। Then Monday Tuesday again L R. फिर उसके बाद आप देख रहे हो इस तरह से तेरह तारीख को current affairs, Wednesday Thursday continuously current affair के हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। मैंने आपको मेरा एक मैट दिया है जिसमें फुल कवरेज किया हुआ है, वही मैट खाली आप सॉल्व करके चले जाओगे तो you are definitely going to find common questions in the exam. Exam में सारे क्वेश्चंस आपको दिखेंगे वहीं से आए हैं। फिर वैसे ही law, macro economics, revenue, market, इस तरह से आप देख रहे हो पूरा स्केड्यूल मैंने बना दिया है। और बाईस अप्रैल से लेकर अट्ठाईस अप्रैल तक मैंने सेल्फ स्टडी का भी टाइम दिया है, जिसमें मैंने आपको फुल फ्लेजेडली रूटीन बता दिया कैसे आपको रिवाइज करना है। तो यानी बाईस और तेईस तारीख को दो दिन आप आराम से बिजनेस कम्युनिकेशन गाइज रिवाइज कर लेना। फिर उसके बाद एक दिन दो दिन लीगल एप्टीट्यूड के लिए रखा है, एक दिन एल आर के लिए रखा है, इकोनॉमिक्स के लिए एक दिन रखा है, करंट अफेयर्स के लिए एक दिन रखा है। तो इस तरह से आप सेल्फ स्टडी करके रिवीजन भी घर पे कर लेना, साथ साथ हमारे संग भी रिवीजन करोगे और साथ साथ सेल्फ स्टडी भी करोगे। फिर उसके बाद आपके इंस्टीट्यूट ने जो latest e bulletin journals issue किए हैं, जिससे मैक्सिमम चांसेस है कि वहां से कॉमन सवाल आए, वो हम लोग individually subject wise respective faculty, चाहे वो मोहित सर हो, चाहे वो संजीव सर हो, चाहे वो मैं खुद हूँ, वो सारे इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स के आपके जो ई बुलेटिन है वो हम लोग सॉल्व करवाएंगे और फिर उसके बाद थर्ड ऑफ मे तक हम लोग करके फिर वाइंड अप कर लेंगे। फिर उसके बाद एक दिन मैं डाउट सेशन रख लूंगी आइदर ऑन फिफ्थ और सिक्स्थ ऑफ मे, ताकि एग्जाम के एक दिन पहले आपको अच्छे से मोटिवेट कर सकूं और सारे के सारे आपके जो डाउट्स है वो आप पूछ सको exams related. So guys all the very best, study very hard और एक तारीख से जो है जमकर मेहनत करो। MEPL उत्सव सीजन का लुत्फ उठाना, मजा उठाना, आनंद उठाना और एक भी सेशन मिस मत करना। This session is gonna be a game changer for you. और मैंने स्केड्यूल रूटीन भी दे दिया है कि आपको पढ़ाई कैसे करना है। So see you soon in the M E P L Utsav sessions. Bye bye, take care, lots of love.